यदि आप लोग मीठा खाना पसंद करते हैं तो खीर हलवा को भूल जाएगी और इस रेसिपी को बना करके खाइए। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और इसे बहुत ही कम चीज़ों में बना करके आप तैयार कर सकते हैं। देख पा रहे होंगे दोस्तों, मैंने यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ों से चार पांच लोगों के लिए यह हेल्दी वाली रेसिपी बना करके तैयार की है। मैंने इस रेसिपी को बनाने के लिए थोड़ा सा गुड़ लिया है। मैं यहाँ पर चीनी का यूज़ तो बिल्कुल भी नहीं करूँगी, क्योंकि आज जो मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी वाली रेसिपी बनाने वाली हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर गुड़ का यूज करूँगी। गुड़ में कोई भी केमिकल नहीं होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बनाया जाता है। यहाँ पर मैंने गुड़ की क्वांटिटी एक कटोरी से थोड़ी कम ली है, यानी कि छोटी वाली कटोरी से। इस गुड़ को आप थोड़े से गुनगुने पानी में या सादा पानी में ऐसे ही रख दें, जिससे जो गुड़ है अच्छे से फूल जाएगा। मैंने यहाँ पर इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और चम्मच की मदद से इसमें थोड़ा सा चला लूँगी, जिससे जो मेरा गुड़ है अच्छे से फूल करके तैयार हो जाएगा। या फिर आप कढ़ाई में भी इसको थोड़ा सा गुनगुना करके रख सकते हैं, क्योंकि गुड़ है बहुत जल्दी फूल जाता है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा गांठें भी नहीं होती हैं। और बरसात के मौसम में तो वो वैसे ही थोड़ा गीला गीला सा होता है, तो इसलिए बहुत ही जल्दी फूल जाता है। और अब मैं इसको रख दूँगी साइड में थोड़ा हेल्दी बनाने के लिए, यदि कोई खाए तो हाँ लगे कि इसमें कुछ अच्छी सी चीज़ें डली हैं। तो मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने इच्छा के अनुसार ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर बादाम, काजू और पिस्ता लिए हैं और मैं इनको थोड़े से देसी घी में अच्छे से फ्राई कर लूँगी, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने यहाँ पर छोटी चम्मच से दो चम्मच घी डाल दिया है और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे ड्राई फ्रूट्स को इसमें मैं डाल दूँगी और लगातार चलाते हुए अच्छे से घी में इनको भून लूँगी। बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगती है। यदि आप बिना घी में भूने डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से जब आप डालेंगे तो आपकी जो रेसिपी है बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। और दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरे आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी दबा दीजिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल में आएगी। मैं आपको ऐसी ही एकदम बिल्कुल नई नई तरीके की रेसिपी बताती रहूँगी। और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घी और डाल दिया है। यदि आप पहले पूरा ज़्यादा घी डालते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा कम घी डालें। और मैंने यहाँ पर सूखे वाले नारियल को कद्दूकस कर लिया है, इसका भी बहुत ही अच्छा इसमें स्वाद आएगा। और मैंने थोड़ा सा जो घी डाला था उस घी में इस नारियल को भी अच्छे से मैं भून लूँगी, जिससे इसमें बहुत अच्छा स्वाद आ जाएगा। यदि आप इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में भी कट करके डालना चाहते हैं तो छोटे छोटे टुकड़ों में भी नारियल को कट करके इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसको कद्दूकस कर लिया है और अच्छे से घी में भून लिया है। अब मैं इसको भी निकाल लूँगी और थोड़ा सा घी और डाल दूँगी।
और मैंने यहाँ पर छोटी कटोरी से एक कटोरी भर के पोहा लिया है। हाँ, वही पोहा है जिससे आप नमकीन और नमकीन वाला पोहा बना करके तैयार कर सकते हैं। आज मैं इसकी बहुत ही हेल्दी वाली रेसिपी बनाने वाली हूँ। आप अपने बच्चों को खिलाइए, सभी को बहुत पसंद आएगी। वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से इसको मैं बना करके तैयार करूँगी। और जो मैंने पोहा लिया था, पोहा को अच्छे से घी में भून लूँगी, जिससे जी अच्छे से करारा हो जाएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। मैंने लगातार चलाते हुए धीमी गैस पर दो तीन मिनट अच्छे से पोहे को घी में भून लिया है। अच्छे से खुशबू भी आने लगी है और हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो चुका है और बिल्कुल क्रिस्पी मेरा जो पोहा है हो चुका है। अब मैं इसमें जो मैंने गुड़ को पानी में भिगो करके रखा था वो अच्छे से फूल चुका है, उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। चीनी तो मुझे इसमें बिल्कुल भी नहीं डालनी है, क्योंकि आज जो मैं इसको गुड़ से बनाने वाली हूँ, गुड़ का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप चीनी डालेंगे तो चीनी का तो इसमें बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आता है। यदि आपको बनाना हो, चीनी पसंद हो तो आप चीनी से भी इसी तरीके से बना सकते हैं, लेकिन गुड़ डालने से इसमें कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। और मैंने यहाँ पर छोटा वाला पिस्ता लिया है, जिसे खसखस भी बोलते हैं, मैंने उसको भी इसमें डाल दिया है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और मैं यहाँ पर थोड़ा सा सौंठ का पाउडर ले लेती हूँ। सौंठ के पाउडर से भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पहले जो मैंने नारियल को कद्दूकस करके रखा था उसको मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। यदि आपके पास सौंठ का पाउडर ना हो तो आप इसमें अदरक को कूट करके इसमें डाल सकते हैं, उससे भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सौंठ का पाउडर लिया है। सौंठ के पाउडर की जगह पर आप यहाँ पर हरी इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। देख पा रहे होंगे दोस्तों, मैंने थोड़ा सा यहाँ पर सौंठ का पाउडर भी डाल दिया है, जिससे आज की जो मेरी पोहे का हलवा है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा और सभी को बहुत ही पसंद आएगा। मैं इस तरीके से लगातार इसको चलाती रहूँगी। देख पा रहे होंगे दोस्तों, बहुत ही आज का जो मेरा पोहे का हलवा है हेल्दी बन करके तैयार होगा, क्योंकि मैंने इसमें बहुत अच्छी अच्छी सी चीज़ें डाली हैं। सभी को बहुत ही पसंद आएगा। अब मैं कर दूँगी गैस को बिल्कुल धीमा, धीमी गैस पर लगातार चलाते हुए थोड़ा सा इसको और पका लूँगी। बाद में मैंने एक चम्मच भर के देसी घी और डाल दिया है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और इस हलवे से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आएगी, सभी को बहुत पसंद आएगी। यदि आपके घर में मेहमान भी आ गए हों तो आप अपने मेहमानों को भी इसी तरीके से इसका 10-15 मिनट में हलवा बना करके खिला सकते हैं। आप अपने बच्चों को तो रोज़ ही खिला सकते हैं। और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे, ड्राई फ्रूट्स को भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, मैंने उसको भी डाल दिया है। बहुत ही सुपर हेल्दी टेस्टी आज का जो मेरा पोहे का हलवा है बन करके तैयार हो चुका है। इसे सिर्फ मैंने 10 मिनट में बना करके तैयार किया है और एक कटोरी पोहे से आप तीन चार लोगों के लिए आराम से इस हलवा को बना करके तैयार कर सकते हैं। ना तो इसमें कोई पहले से तैयारी करने की ज़रूरत होती है और आप तुरंत ही पोहे को निकाल करके इसे बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी जो है हलवा बन करके तैयार होता है। एक कटोरी मेरा हलवा बन करके तैयार हो चुका है। इस तरीके से मैंने इसको रख दिया है। इसके ऊपर से थोड़ी सी भी जो मैंने काजू और बादाम को घी में भून करके रखा था, छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके मैं इसमें लगा दूँगी। और इसे आप गर्मा गर्म ही खा सकते हैं, ठंडा हो जाए तो ठंडा भी खा सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।